कोविड का नया वैरिएंट आ चुका है और उसे लेकर लगातार जो केंद्र सरकार है वो भी अहम चर्चा कर रही है। आपको बता दूं कि कोविड का नया वैरिएंट JN.1 बन रहा है खतरा। बता दें कि कोविड के नए स्ट्रेन JN.1 ने भारत समेत दुनिया के कई देशों में एक बार फिर से तहलका मचा दिया है। कोरोना के नए वैरिएंट को बेहद संक्रामक माना जा रहा है और देश में अब तक इसके कई मामले भी सामने आ चुके हैं। हालात को देखते हुए केंद्र सरकार एक्टिव हो गई है और सभी राज्यों को अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सरकार ने कोविड को लेकर हाई लेवल मीटिंग भी की है और सभी अस्पतालों को अलर्ट करने के लिए भी कह दिया गया है। इसके मामले सबसे पहले अगर बात करें तो केरल और उसके बाद फिर तमिलनाडु में मिले थे, जिसके बाद कई अन्य जगहों पर भी संक्रमण फैलने की बातें सामने आ रही हैं। जिस रफ्तार से कोरोना के नए वैरिएंट के मामले बढ़ रहे हैं, उसे देखते हुए लोगों की चिंता बढ़ गई है। हर कोई ये जानना चाह रहा है कि आखिर इस मुसीबत से किस तरीके से बचा जाए। जी हां, आपको बता दें कि दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन के पूर्व प्रेसिडेंट और senior physician doctor Anil Bansal के मुताबिक कोविड का वायरस लगातार म्यूटेट करता रहता है और नया वैरिएंट आ जाता है। वर्तमान में कोविड का ये नया वैरिएंट सब वैरिएंट जेएन तेजी से फैल रहा है और अगर लोग इसे लेकर सावधानी नहीं बरतेंगे तो हालात भयावह भी हो सकते हैं। देश में जनसंख्या क्योंकि ज्यादा है और ऐसे में इसके फैलने का खतरा भी ज्यादा हो जाता है। हालांकि अगर एहतियात बढ़ती जाए तो इस वक्त रहते कंट्रोल इसे किया जा सकता है। नए वेरिएंट का असर आपको बता दें कि लोगों की इम्यूनिटी के अनुसार अलग-अलग तरीके से होता है। हालांकि जो लोग पहले से किसी भी संक्रमण या फिर गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं तो उन्हें विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। ऐसे लोगों के लिए कोविड का नया वेरिएंट ज्यादा खतरनाक हो सकता है, यानी कि आपको अपना ध्यान और भी ज्यादा रखना होगा। कोविड के JN.1 वैरिएंट से बचाएंगे ये पांच तरीके जिनके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। तो कोविड के नए वेरिएंट से बचने के लिए सबसे पहले जरूरी है कि भीड़भाड़ वाले इलाकों में ना जाएं, शादी विवाह या फिर अन्य पार्टियों में शामिल होने से बचें और लोगों से हाथ ना मिलाएं। दूसरा, समय-समय पर साबुन से अपने हाथ धोएं और किसी भी चीज को छूने के बाद सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। इससे आपको वायरस से बचने में मदद मिलेगी। वहीं पर बाहर निकलते समय मास्क लगाएं ताकि वायरस हवा के जरिए आपको संक्रमित ना कर सके और मास्क ना होने पर बाहर जाते वक्त रुमाल का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति को कोविड के लक्षण नजर आ रहे हैं या फिर कोविड से वो संक्रमित है तो उसके संपर्क में आने से बचें। अगर संपर्क में आए हैं तो तुरंत अपनी जांच करवाएं। इसके अलावा कोविड के लक्षण दिखने पर क्वालिफाइड डॉक्टर से मिलकर अपना इलाज कराएं। बिना डॉक्टर की सलाह के एंटीबायोटिक या फिर स्टेरॉइड जैसी दवाएं लेना पूरी तरीके से मना है। यानी कि इस बार नए वेरिएंट ने दस्तक अब कोविड के माध्यम से दे दी है। ऐसे में जरूरी है कि आप एहतियात बरतें और समय रहते इससे अपना बचाव जरूर करें।